हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों, फिर से आप लोग धमाकेदार वीडियो लेके आए। तो आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा चैप्टर नंबर 5 में एक्सरसाइज 5.3 में क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 3 में आज मैं सिखाऊंगा आपको रोमन लेटर 1, 2, 3, 4, 5। तो पूरे वीडियो को दोस्तों एंड तक जरूर देखिएगा दोस्तों, हर एक चीज सीखने के लिए। और दोस्तों कहना चाहूंगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा कमेंट कर देना और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, इससे हर एक लोग कुछ नए नए चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए दोस्तों आपके सामने क्वेश्चन नंबर 3 रोमन लेटर 1 लेके आया हूं मैं, इसे सॉल्व कैसे करेंगे। तो यहां पर दोस्तों गिवन में दिया है a equal to 5, d equal to 3, a n equal to 50, find n and S n। चलिए कोई बात नहीं, जो दिया हुआ है उसको लेकर फाइंड कर लेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों यहां पर n फाइंड करना है, तो n कहां से मिलेगा दोस्तों, a n से मिलेगा। तो यहां पर मैं लिखूंगा कि भाई a n equal to a plus यहां पर n माइनस वन डी, ये फॉर्मूला है। तो यहाँ पर a n दिया है, 50 दिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं 50 लिखूंगा। मैं a का वैल्यू यहाँ पर 5 दिया है, n का मुझे फाइंड करना है मुझे वैल्यू, और d का वैल्यू दोस्तों यहाँ पर 3 दिया है, तो यहाँ पर लिख लिया मैंने, ठीक है। अब दोस्तों इसको सिंप्लीफाई करेंगे हम लोग, तो यहाँ पर 50 है और यहाँ पर 5 है, तो ये 5 इधर आएगा क्या होगा दोस्तों, माइनस फाइव हो जाएगा, और यहाँ पर n माइनस वन और ये 3 यहीं पे रह जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों सिंप्लीफाई करेंगे, 50 माइनस फाइव क्या होगा दोस्तों, 45 होगा, equal to n minus one और यहाँ पर 3। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा दोस्तों, ये 3 जो मल्टीप्लाई फॉर्म में है इधर आएगा तो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर 3, तो यहाँ पर n माइनस वन। अब मैं कैंसिल करूंगा दोस्तों यहाँ पर, तो देखोगे 3 वन जा 3, 3 फाइव जा 15, तो यहाँ पर 15 आया, ये माइनस वन जो है दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, प्लस वन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो n इक्वल टू कितना हो गया, 16। देखिए n हमारा निकल गया यहाँ पर, n इक्वल टू 16। अब क्या निकालना है दोस्तों, Sn निकालना है, ठीक है। तो Sn के लिए दोस्तों दो फॉर्मूले हैं, आपको जो चाहे यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको देखना होगा कि वो फॉर्मूला यूज होगा कि नहीं होगा। कैसे पता कर पाओगे, फॉर्मूला लिख दोगे, वैल्यू मिलेगा तो पुट कीजिए, वैल्यू नहीं मिलेगा तो दूसरा फॉर्मूला यूज करना, ठीक है। तो आपको बताना चाहता हूं दोस्तों ये फॉर्मूला कि S N equal to N upon two, यहाँ पर दोस्तों टू ए प्लस यहाँ पर एन माइनस वन डी, ये एक फॉर्मूला है। और एक फॉर्मूला है दोस्तों कि S N equal to N upon two, यहाँ पर ए प्लस एल, जो चाहे यूज कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों वैल्यू सब मिलना चाहिए आपको, ठीक है। मैं ये फॉर्मूला लेता हूं इस सम को सॉल्व करने के लिए। तो यहां पर मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, मैं यहां पर लिखता हूं S N equal to N upon two, यहां पर ए प्लस यहां पर एल। अब देखिए दोस्तों एन क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पर 16 फाइंड किया हम लोग ने, यहाँ पर 16 अपॉन टू आ जाएगा। ये हमारा दिया हुआ है 5, यहाँ पर 5 लिखूंगा। एल क्या है दोस्तों, एल मतलब होता है लास्ट टर्म होता है, लास्ट टर्म मतलब क्या होता है दोस्तों, ए एन होता है, ठीक है। तो एल की जगह क्या लिखूंगा दोस्तों, यहाँ पर 50 लिखूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों 16 अपॉन टू मल्टीप्लाई 5 प्लस 50 कितना होगा दोस्तों, 55 होगा, तो यहां पर लिखूंगा मैं 55।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिंप्लीफाई करूंगा मैं तो टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा, तो यहाँ पर एट मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी फाइव। अब क्या करना है दोस्तों, एट को 55 से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पर एट फाइव जा फोर्टी, जीरो आ गया, फोर कैरी में चला गया, एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी प्लस फोर कितना होगा, फोर्टी फोर होगा, तो यहाँ पर लिखूंगा दोस्तों फोर फोर जीरो और हो गया आंसर। एन हमारा आ गया सिक्सटीन और एस एन हमारा आ गया फोर फोर जीरो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर सेकंड की तरफ। ये रहा रोमन लेटर सेकंड। अब देखिए दोस्तों सेकंड में क्या पूछा गया है दोस्तों कि आपको फाइंड करना है, डी फाइंड करना है और आपको फाइंड करना है एस थर्टीन फाइंड करना है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया है आपको, a इक्वल टू सेवन और a thirteen equal to thirty five. यहां पर दोस्तों आपको एक चीज बताने जा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। यहां पर देखिए ये थर्टीन है और ये आपका थर्टीन है, ए थर्टीन मतलब दोस्तों ये जो है ए थर्टीन क्या बन जाएगा आपको, लास्ट टर्म बन जाएगा। क्लियर हो गया। तो यहां पर लिखता हूं मैं A thirteen equal to L equal to यहां पर A N equal to thirty five. इसका सब मतलब यही होता है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों ए क्या दिया है हमें, ए इक्वल टू सेवन दिया है, ए थर्टीन दिया है, तो ये थर्टीन दिया हुआ इतना क्लियर हो गया। फाइंड हमें डी करना है, तो डी कहां से मिलेगा दोस्तों, डी हमें मिलेगा ए एन के फॉर्मूले से। तो यहां पर लिखूंगा मैं ए एन इक्वल टू यहां पर ए प्लस यहां पर एन माइनस वन यहां पर डी। ए एन क्या है दोस्तों, ए थर्टीन है, राइट। तो ये थर्टी फाइव में यहां पर लिखूंगा मैं, ए का वैल्यू क्या है दोस्तों, सेवन है, एन का वैल्यू दोस्तों थर्टीन है, तो यहां पर थर्टीन माइनस वन डी का वैल्यू मुझे यहां पर मिल जाएगा, ठीक है। अब थर्टी फाइव ये जो सेवन दिया है उधर जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर माइनस सेवन, यहाँ पर थर्टीन माइनस वन कितना होगा दोस्तों, ट्वेल्व होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे ट्वेल्व डी लिखेंगे, राइट। थर्टी फाइव माइनस सेवन करो कितना बचेगा दोस्तों आपके पास, आपके पास बचेगा यहाँ पर ट्वेंटी एट बचेगा, राइट। इक्वल टू दोस्तों यहाँ पर ट्वेल्व और यहाँ पर डी। अब ट्वेंटी एट आ गया, ये ट्वेल्व दोस्तों क्या होगा, मल्टीप्लाई फॉर्म में इधर आएगा तो क्या होगा दोस्तों, डिवाइड आ जाएगा। हाँ, तो यहाँ पर डिवाइड आ जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पर डी। अब इसको मैं कैंसिल करने जा रहा हूं, देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो डी का वैल्यू दोस्तों यहां पर आ गया, मुझे फ्रैक्शन में मिल गया, मुझे सेवन अपॉन थ्री मिल गया है। टेंशन मत लीजिए दोस्तों, फ्रैक्शन में आ गया तो गलत हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, इजिली आप फाइंड कर पाओगे, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, ठीक है। तो डी का वैल्यू मिल गया मुझे। अब मुझे एस एन का मतलब एस थर्टीन का वैल्यू निकालना है, तो एस एन का फॉर्मूला दोस्तों यहाँ पे लिखता हूं मैं कि एन अपॉन यहाँ पर टू, यहाँ पर ए प्लस एल लिख देता हूं दोस्तों, इस फॉर्मूले से फाइंड हो जाएगा। कैसे होगा ध्यान दीजिए, यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों एस एन है, तो यहाँ पर लिखूंगा मैं एस थर्टीन लिख दूंगा मैं, तो यहाँ पर एन की जगह थर्टीन अपॉन टू हो जाएगा और ए का वैल्यू दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है सेवन दिया हुआ है, एल क्या है दोस्तों अभी बताया था आपको मैंने थर्टी फाइव, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा थर्टी फाइव।
अब दोस्तों 13 अपॉन टू और यहाँ पर दोस्तों 35 प्लस 7 करें कितना होगा दोस्तों 42 होगा। तो यहाँ पर लिखूंगा मैं 42 लिखूंगा मैं और इसको सिंप्लीफाई करूंगा कुछ इस तरह से। देखिए अब दोस्तों यहाँ पर मैं कैंसिल करूंगा मैं कि भाई टू टू जा फोर, टू वन जा टू, तो 13 मल्टीप्लाई बाय 21, यहाँ लिखता हूं मैं 13 मल्टीप्लाई 21 मतलब वन थ्री जा थ्री, वन वन जा वन, टू थ्री जा सिक्स और टू वन जा टू, थ्री सेवन टू। यहाँ पर दोस्तों लिखूंगा 273, ये हो गया हमारा आंसर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन में समझ में आ गया दोस्तों। ये क्वेश्चन में दोस्तों डी फाइंड करना था तो डी का वैल्यू दोस्तों सेवन अपॉन थ्री आ गया और एस थर्टीन का वैल्यू दोस्तों 273 आ गया। क्लियर हो गया दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों रोमन लेटर 3 की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए रोमन लेटर 3, रोमन लेटर 3 में फाइंड क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ए और यहाँ पर एस ट्वेल्व फाइंड करना है और आपको दिया गया है दोस्तों A twelve equal to thirty seven and D equal to three दिया गया है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले फोकस करेंगे हम लोग कि यहाँ पर ए ट्वेल्व दिया है मतलब यहाँ ट्वेल्व आया है और यहाँ पर एस ट्वेल्व आया है, मतलब दोस्तों ये जो ए ट्वेल्व है ये ए ट्वेल्व आपका काम करेगा, ए एन का काम करेगा, आपका एल का काम करेगा, मतलब 37। इस तरह से मैंने फॉर्मेट में लिख दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डी दिया है तो डी इक्वल टू यहाँ पर 3, आपको निकालना है ए, तो ए कैसे निकलेगा, ए एन के फॉर्मूले से निकलेगा, ठीक है। तो ए एन का फॉर्मूला मैं यहाँ पर लगाऊंगा मैं, ध्यान दीजिए, A N equal to A plus यहाँ पर एन माइनस वन यहाँ पर डी, इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों ए एन है तो यहाँ पर ए एन मतलब एन मतलब क्या है दोस्तों 12 है, तो यहाँ पर मैं 12 लिखूंगा, राइट। और यहाँ पर ए दिया हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों ए तो मुझे पता नहीं है, एन का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर 12 है तो यहाँ पर 12 माइनस वन, डी का वैल्यू क्या है दोस्तों 3 है, राइट। तो ए ट्वेल्व इक्वल टू यहाँ पर देखोगे तो ए प्लस ट्वेल्व माइनस वन कितना होगा दोस्तों 11 होगा, मल्टीप्लाई बाय 3, और ए ट्वेल्व आपको यहाँ पर 37 दिया है तो यहाँ पर 37 लिखूंगा मैं, और यहाँ पर ए प्लस इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, इतना हो गया। अब दोस्तों 37 minus thirty three equal to A, A का वैल्यू कितना होगा दोस्तों 37 में 33 जाए कितना बचेगा दोस्तों 4 बचेगा। देखिए ए इक्वल टू 4 आया, लेकिन दोस्तों मुझे मजा नहीं आया, मुझे लगता है कि इतना बड़ा क्यों करूं मैं। आ, आपको मैं शॉर्ट ट्रिक सिखाता हूं। देखिए आप क्या करोगे, जब भी एन फाइंड करना है, आपको ए ट्वेल्व दिया है तो आप यहाँ पे इस तरह से करोगे कि भाई A twelve equal to A plus eleven D लिख दोगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे ए ट्वेल्व क्या दिया है, 37 दिया है, ए का वैल्यू क्या है दोस्तों यहाँ पर नहीं पता, मत लिखिए, 11 यहाँ पर लिखा मैंने, डी का वैल्यू यहाँ पर 3 दिया है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर 37 है, यहाँ पर ए है, 11 थ्री से कितना होगा 33 हो जाएगा, 37 minus thirty three equal to A, A का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों 4 हो जाएगा। देखिए आप ऐसे भी निकाल सकते हो और ऐसे भी निकाल सकते हो, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए दोस्तों, हर एक चीज सिखाने का जिम्मेदारी लिया है तो हर एक चीज सिखाऊंगा जरूर आपको, ठीक है। तो यहाँ पर ए फाइंड हो गया, अब फाइंड करेंगे एस ट्वेल्व, तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्मूला लिखूंगा मैं कि एन अपॉन टू, यहाँ पर दोस्तों ए प्लस एल, ये वाला फॉर्मूला यूज करूंगा मैं। तो यहाँ पर दोस्तों एन की जगह पे क्या लिखूंगा मैं, एस ट्वेल्व लिखूंगा, तो इस एन की जगह यहाँ पर भी 12 आ जाएगा, राइट। ए का वैल्यू दोस्तों अभी फाइंड किया हम लोग ने, 4 फाइंड किया, तो यहाँ पर 4 लिखूंगा मैं।
एल क्या होगा दोस्तों आपका, देखिए लास्ट टर्म एल क्या है, लास्ट टर्म 37, तो यहाँ पर 37 लिखूंगा, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करना है तो टू सिक्स ट्वेल्व, तो यहाँ पर जो कैंसिल होगा तो यहाँ पर आपका 6 आ जाएगा, मतलब यहाँ पर 6 लिखूंगा मैं, मल्टीप्लाई 37 प्लस 4 कितना होगा दोस्तों, 41 होगा, तो यहाँ पर 41, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा कितना होगा 24, तो 246 आपका आंसर आ गया। दोस्तों यहाँ पर रोमन लेटर 3 में आपको पूछा गया था ए का वैल्यू और एस ट्वेल्व का वैल्यू, तो ए का वैल्यू दोस्तों 4 आ गया और एस ट्वेल्व का वैल्यू दोस्तों आपको मिल गया 246 मिल गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 भी आपको समझ में आ गया है। अब आगे बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर 4 की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा दोस्तों रोमन लेटर 4 और रोमन लेटर 4 में दोस्तों फाइंड क्या करना है, यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों कि आपको डी फाइंड करना है और यहाँ पर ए टेन फाइंड करना है, राइट। और उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको दिया हुआ है गिवन में ए थ्री इक्वल टू फिफ्टीन और S ten equal to one twenty five, right. तो यहाँ पर जो दिया हुआ है दोस्तों उसको लेकर चलते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर कि ये जो 10 है और ये जो 10 है, मतलब क्या दोस्तों ए टेन दोस्तों लास्ट टर्म कंसीडर करेंगे क्योंकि दोनों में 10 10 दिया है, क्लियर हो गया। तो यहाँ पर ए थ्री दिया है तो यहाँ लिखेंगे A three equal to A plus यहाँ पर टू डी, राइट। तो ए थ्री क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पर 15 दिया है तो यहाँ पर 15 लिखेंगे, यहाँ पर ए प्लस टू डी लिखेंगे। अब कुछ कर सकते नहीं है, इसको यहीं रहने दीजिए, आगे काम आएगा ही आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखोगे एस टेन दिया है तो यहाँ पर दोस्तों S N equal to N upon two, यहाँ पर ए प्लस एल, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे नहीं करेंगे अभी पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पर एल आपको दिया है, नहीं दिया है, यहाँ पर दोस्तों ए दिया है, नहीं दिया है। तो जैसे कि आपको कहा था मैंने दोस्तों, अगर आप फॉर्मूला यूज करोगे आपको दिमाग में ये आता है कि कब यूज करना है, क्योंकि दोस्तों दो फॉर्मूले हैं, S N equal to N upon two, यहाँ पर टू ए प्लस यहाँ पर एन माइनस वन, यहाँ पर डी, ये फॉर्मूला यूज करें कि ये फॉर्मूला यूज करें, तो आपको दिमाग में रखना है दोस्तों जब वैल्यू दिया हो तभी वो फॉर्मूला यूज करना है। जैसे कि यहाँ पर अब ए यहाँ पर दिया नहीं है, एल आपको नहीं दिया है, तो ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते हैं, हमें ये फॉर्मूला ही यूज करना होगा, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसे मिटा देता हूं यहाँ पर मैं, और ये फॉर्मूला को लिख लेता हूं मैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर लिखूंगा मैं, अ, S N equal to N upon two, यहाँ पर दोस्तों टू ए प्लस यहाँ पर एन माइनस वन, यहाँ पर डी, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों एस एन दिया हुआ है तो यहाँ पर एस टेन लिखूंगा मैं और एन की जगह यहाँ पर टेन आ जाएगा डिवाइड बाई टू, यहाँ पर टू ए प्लस यहाँ पर भी एन दिया है तो यहाँ पर भी दोस्तों मैं टेन लिखूंगा और यहाँ पर आपका डी दिया हुआ है, नहीं डी दिया हुआ नहीं है तो रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों एस टेन आपका वन ट्वेंटी फाइव दिया तो वन ट्वेंटी फाइव यहाँ पर लिख लीजिए, ये टेन अपॉन टू है, अगर कैंसिल करोगे दोस्तों तो ये टू फाइव आपका टेन हो जाएगा, मतलब फाइव आ जाएगा। यहाँ पर टू ए प्लस टेन में से वन जाएगा तो नाइन बचेगा, तो यहाँ पर नाइन डी आ गया। अब दोस्तों 125 है, यहाँ पर 5 है, तो ये क्या होगा दोस्तों 125 है तो ये 5 दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, मल्टीप्लाई फॉर्म में आ जाएगा।
तो यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो यहाँ पर 2a प्लस यहाँ पर 9d, इसे कैंसिल करोगे दोस्तों तो क्या होगा, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव इक्वल टू यहाँ पर two a plus nine d ये आ गया। इसके आगे कुछ आप कर सकते नहीं हो, कोई बात नहीं। यहाँ पर क्या मिल गया दोस्तों, एलिमिनेशन मेथड मिल गया हमें कि ये मेरा पहला इक्वेशन, ये मेरा सेकेंड इक्वेशन। अब ध्यान दोगे दोस्तों एलिमिनेशन मेथड में क्या होता है, दो में से कोई अल्फाबेट को सेम करना होता है। यहाँ पर दोस्तों ना ए सेम है ना डी सेम है, तो हमें सेम खुद करना होगा। तो यहाँ पर क्या करता हूं दोस्तों, मैं लिखता हूं multiplying, multiplying first equation by two. तो मल्टीप्लाइंग फर्स्ट इक्वेशन बाय 2 करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 15 इक्वल टू ए प्लस यहाँ पर टू डी, टू मल्टीप्लाई फिफ्टीन थर्टी हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई ए टू ए और टू टू ज़ा फोर डी, ये लिख लिया मैंने, ठीक है। अब ध्यान दोगे दोस्तों तो यहाँ पर क्या हो गया, अब एलिमिनेशन मेथड करने जा रहा हूं। यहाँ पर मैं लिखता हूं यहाँ पर thirty equal to two A plus four D और यहाँ पर twenty five equal to two A plus nine D. अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस होगा, यहाँ पर प्लस है तो माइनस, ये प्लस है तो माइनस। अब यहाँ पर दोस्तों मैं कैंसिल करने जा रहा हूं, देखिए यहाँ पर प्लस माइनस कैंसिल हो गया, कट हो गया। अब यहाँ पर प्लस माइनस माइनस होगा, बड़ी की साइन प्लस की आएगी तो यहाँ पर फाइव होगा, और दोस्तों यहाँ पर माइनस प्लस माइनस होगा तो बड़े की साइन माइनस की तो यहाँ पर माइनस आ गया, और यहाँ पर दोस्तों माइनस फाइव डी। अब यहाँ पर फाइव होगा, ये माइनस है तो यहाँ पर दोस्तों माइनस फाइव होगा, राइट। तो अब माइनस है तो क्या होगा, नीचे आएगा डिवाइड होगा ऑब्वियसली। अब d इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, माइनस वन होगा, मतलब यहाँ पर कॉमन डिफरेंस d क्या हो गया, माइनस वन आ गया, जो मुझे ये फाइंड करना था, ठीक है। अब क्या फाइंड करना है दोस्तों, मुझे ए टेन फाइंड करना है। तो यहाँ पर लिखूंगा मैं कि ए टेन इक्वल टू यहाँ पर ए प्लस नाइन डी लिखूंगा, राइट। तो यहाँ पर ए टेन मुझे फाइंड करना है, यहाँ पर ए क्या दिया है दोस्तों, ये फाइंड किया अभी, अरे ये तो फाइंड किया नहीं। इसीलिए कहता हूं दोस्तों गलती करना भी चाहोगे तो गलती होगी नहीं यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों को पता चल जाएगा ये तो फाइंड किया नहीं, तो ए कैसे फाइंड करेंगे। तो d का जो वैल्यू आया माइनस वन आया, d की वैल्यू को दोस्तों किसी भी इक्वेशन में पुट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं लिखता हूं, यहाँ पर लिखता हूं मैं, देखिए ऐसा बादल ड्रॉ कर लिया मैंने। अब यहाँ पर लिखूंगा मैं कि putting, putting the value of d in first equation. अब देखिए दोस्तों फर्स्ट इक्वेशन क्या है, ये देखिए आपका आ गया यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों 15 इक्वल टू ए प्लस यहाँ पर टू डी, राइट। तो यहाँ पर 15 है तो यहाँ पर मैं 15 लिखूंगा, ए का वैल्यू मुझे फाइंड करना है और डी का वैल्यू दोस्तों क्या है, माइनस वन है, राइट। तो अब क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर 15 होगा और यहाँ पर ए होगा और यहाँ पर 2 मल्टीप्लाई माइनस वन क्या होगा दोस्तों, माइनस टू होगा। अब 15 ये माइनस जो 2 है इधर आएगा तो दोस्तों प्लस टू हो जाएगा, तो ए इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, सिंपली हम आंसर आएगा 17। ए इक्वल टू क्या है दोस्तों, 17 आ गया। अब दोस्तों वैल्यू पुट करेंगे, तो यहाँ पर लिखूंगा दोस्तों 17 लिखूंगा प्लस यहाँ पर 9, d का वैल्यू दोस्तों माइनस वन, तो यहाँ पर 17 और यहाँ पर दोस्तों 9 से मल्टीप्लाई करोगे माइनस वन को तो क्या होगा दोस्तों माइनस नाइन होगा। उसके बाद दोस्तों 17 माइनस नाइन क्या होगा दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पर 8 मिलेगा, मतलब ए टेन इक्वल टू कितना होगा दोस्तों आपको 8 मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया है दोस्तों। अब दोस्तों आगे बढ़ते दोस्तों रोमन लेटर 5 की तरफ बढ़ते हैं। तो अब सॉल्व करते हैं दोस्तों रोमन लेटर 5 को सॉल्व करते हैं। रोमन लेटर 5 को सॉल्व करने से पहले दोस्तों यहाँ पर देखना होगा फाइंड क्या करना है। तो यहाँ पर फाइंड करना है दोस्तों ए फाइंड करना है और यहाँ पर ए नाइन फाइंड करना है। और इसके लिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है डी इक्वल टू 5 और S nine equal to seventy five दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दोगे दोस्तों यहाँ पर 9 देखिए और यहाँ पर 9 देखिए, मतलब क्या दोस्तों ए नाइन दोस्तों क्या होगा आपका लास्ट टर्म होगा, ए एन होगा, ठीक है। इतना समझ के रखिए, आगे काम आएगा आपको। अब दोस्तों यहां पर देखोगे तो यहां पर एस नाइन ही दिया और कुछ नहीं दिया हुआ है, तो क्या करना होगा यहां पर फॉर्मूला लिखना होगा दोस्तों S N equal to N upon two, यहां पर दोस्तों टू ए प्लस यहां पर एन माइनस वन यहां पर डी, ये लिख लिया हमने। यहां पर दोस्तों एस एन दिया है, एन की वैल्यू 9 दिया है, तो यहां पर एस नाइन लिखूंगा और एन की जगह यहाँ पर 9 आ जाएगा, यहाँ पर 2 आ जाएगा और यहाँ पर ए की वैल्यू दिया नहीं है तो टू ए ही लिखेंगे हम लोग और एन की जगह पर दोस्तों नाइन माइनस वन लिखूंगा और डी क्या होगा दोस्तों, डी आपको यहाँ पर 5 दिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए कि एस नाइन क्या दिया, 75 दिया है, तो यहाँ पर मैं 75 लिखूंगा और यहाँ पर नाइन अपॉइंट टू और यहाँ पर टू ए प्लस नाइन में से वन जाएगा कितना बचेगा दोस्तों 8 बचेगा, ठीक है। तो 8 मल्टीप्लाई बाय 5 करेंगे, ठीक है। अब ये 2 दोस्तों डिवीजन फॉर्म में उधर जाए क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई फॉर्म में आ जाएगा, तो यहाँ पर 75 मल्टीप्लाई 2 और ये 9 क्या होगा दोस्तों डिवीजन फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर क्या होगा टू ए प्लस एट फाइव कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। अब ध्यान दीजिए दोस्तों यहाँ पर कैंसिल कर सकता हूं मैं, तो कैंसिल कर लेता हूं यहाँ पर मैं, यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन और यहाँ पर थ्री टू जा सिक्स और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो ट्वेंटी फाइव टू जा कितना होगा दोस्तों यहाँ पर 50 होगा divided by three equal to two A plus यहाँ पर 40, ये लिख दिया मैंने। ध्यान दीजिए एकदम दोस्तों बहुत ही इजी है, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। अब ये 3 दोस्तों क्या करेगा, इसको ही मल्टीप्लाई करेगा, इसको भी मल्टीप्लाई करेगा। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पर 50 अपॉन थ्री, अपॉन थ्री क्यों लिखेंगे, 3 मल्टीप्लाई करेगा ना यहाँ पर, तो 50 इक्वल टू 3 मल्टीप्लाई 2 क्या होगा सिक्स ए और यहाँ पर थ्री फोर जा ट्वेल्व होगा, जीरो साथ में आ जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों 50, ये 120 है तो माइनस one twenty equal to six A, ये लिख लिया मैंने। अब दोस्तों प्लस माइनस क्या होगा दोस्तों, माइनस होगा, बड़ी की साइन क्या आएगी दोस्तों माइनस की आएगी, तो यहाँ पर दोस्तों माइनस सेवेंटी, यहाँ पर 70 आएगा इक्वल टू सिक्स ए आ गया। अब यहाँ पर ये आने के बाद दोस्तों क्या करेंगे हम लोग, minus seventy upon six equal to A लिखा मैंने, यहाँ पर कैंसिल हो सकता है तो कैंसिल कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पर टू।
थ्री जा सिक्स और यहाँ पर टू थर्टी फाइव जा माइनस फॉर्म में आएगा। तो ए इक्वल टू दोस्तों minus thirty five upon three ये आ गया, ठीक है। तो ए मुझे मिल गया। अब क्या करना है दोस्तों, ए नाइन फाइंड करना है। तो ए नाइन फाइंड करने के लिए अगर आप यहाँ पर फॉर्मूला लिखोगे तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, A nine equal to A plus eight D. लेकिन दोस्तों यहाँ पर ए मिल गया, डी मिला है, हाँ डी मिल चुका है, यहाँ पर डी दिया हुआ है। तो यहाँ पर, यहाँ पर लिखता हूँ ना, बहुत आगे चला गया मैं, रुकिए। यहाँ पर लिखूंगा दोस्तों A nine equal to A plus यहाँ पर एट डी। तो ए नाइन मुझे फाइंड करना है तो ऐसे ही लिखूंगा मैं। ए क्या है दोस्तों यहाँ पर minus thirty five upon three plus यहाँ पर एट लिखूंगा और डी की वैल्यू क्या दी है दोस्तों, फाइव दिया है, तो यहाँ पर फाइव लिखूंगा। उसके बाद दोस्तों minus thirty five upon three और यहाँ पर एट फाइव क्या हो दोस्तों, फोर्टी हो जाएगा, नीचे वन तो होता ही है, हर डिनोमिनेटर में, हर नंबर के डिनोमिनेटर में वन तो होता ही है, राइट। तो ये वन मल्टीप्लाई करेगा थर्टी फाइव को माइनस थर्टी फाइव को, तो यहाँ पर माइनस थर्टी फाइव आएगा, प्लस दोस्तों थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पर वन ट्वेंटी आ गया, डिवाइडेड बाय थ्री वन जा थ्री आ गया, ठीक है। अब दोस्तों क्या करना है, माइनस प्लस माइनस होगा तो बड़ी की साइन प्लस की आएगी, तो यहाँ पर माइनस करने जा रहा हूं दोस्तों थर्टी फाइव माइनस करता हूं, यहाँ पर वन होगा, यहाँ पर आपका टेन, तो यहाँ पर फाइव हो गया, इलेवन में से थ्री जाएगा तो यहाँ पर एट बचेगा, राइट। तो यहाँ पर एटी फाइव अपॉन थ्री ये हो गया हमारा आंसर। तो दोस्तों यहाँ पर फाइंड करना था, ए फाइंड करना था, तो यहाँ पर ए हमें मिला है minus thirty five upon three और दोस्तों यहाँ पर ए नाइन फाइंड करना था तो यहाँ पर मिल चुका है एटी फाइव अपॉन थ्री। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बताइए, और दोस्तों ये भी बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि आपका एक लाइक, आपका एक कमेंट मुझे इतना मोटिवेट करता है कि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए बना सकूं। तो दोस्तों कहना चाहूंगा, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर लेना, जिससे दोस्तों हर एक वीडियो आपको इजीली मिल पाए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye dear student.